Hello everyone, welcome to my channel अविरल धारा। और आज डिस्कस करेंगे cyclones के बारे में या कह सकते हैं आप चक्रवातों के बारे में। तो अगर आप इस इमेज को देखिए जो आपको सामने स्क्रीन पर दिख रही है, तो आप देखेंगे कि यहाँ इस इमेज में चारों तरफ से देखिए हवा किस तरीके से ऐसे घूम करके आ रही है सेंटर की तरफ, मतलब हवा ऐसे घूम करके केंद्र की तरफ आ रही है और केंद्र की तरफ यहाँ पर इकट्ठा होकर के जो है वो एक यहाँ पर तो जैसे होल टाइप का ऐसे बना रही है, लेकिन एक्चुअली होल टाइप का नहीं है, ये एक लो प्रेशर सेंटर है जो डेवलप होता है जब cyclones आते हैं। और बाहर की तरफ जनरली इस कंडीशन में हाई प्रेशर होता है, मतलब उच्च दाब की दशाएं बाहर होती हैं और निम्न दाब की दशाएं अंदर होती हैं। हवाएं घूम करके जो है वो उच्च दाब से निम्न दाब के क्षेत्र की तरफ आती हैं और आने के बाद यहाँ पर जो है वो फिर हवा आकर के इकट्ठा होकर के ऊपर की तरफ उठती है आसमान की तरफ। तो कुल मिला करके जो है वो ये सिस्टम इस तरीके से है कि हवा आई, घूम करके ऐसे आई और घूम करके वो ऊपर की तरफ उठती है। तो जब ऐसी कंडीशंस पानी में होती हैं तो जो इमेज पे दिख रहा है आपको कुछ ऐसा दिखता है। तो ये जो दशाएं इस तरीके की दशाएं होती हैं उन्हीं को ही चक्रवातीय दशाएं कहा जाता है या साइक्लोनिक कंडीशंस कहा जाता है, जिसको इंग्लिश में cyclone और हिंदी में चक्रवात कहते हैं। अब आइए इसको जो है वो कॉन्सेप्चुअली कुछ इमेजेस के माध्यम से समझते हैं। यहाँ पर ये जो इमेजेस अभी आपने देखा, ये एक cyclone आया था निसर्ग, और 2004 के आसपास यूएसए के आसपास एक tropical cyclone आया था या उष्णकटिबंधीय चक्रवात आया था जिसको कैटरीना जो है वो बोला गया था। दूसरी जो इमेज है वो उसकी है, कैटरीना एक cyclone था जो आया था, कैटरीना कैफ की इमेज <laughs> नहीं है ये, तो इससे आप कंफ्यूज मत होइएगा। अब आगे आइए इसको और आसान तरीके से समझते हैं। आप इस इमेज में आप आराम से समझ सकते हैं कि cyclones क्या होते हैं। cyclones क्या होते हैं? लो प्रेशर के सेंटर्स होते हैं या निम्न दाब के केंद्र होते हैं, जिसमें बाहर की तरफ जो है उच्च दाब की समदाब रेखाएं होती हैं, मतलब कि हाई प्रेशर की Isobars होती हैं। हाई प्रेशर जो है वो बाहर की तरफ होता है और लो प्रेशर सेंटर की तरफ होता है, और ये बाहर की तरफ लगातार जो प्रेशर है वो बढ़ता जाता है। जैसे कि यहाँ पर आप इस इमेज में देख सकते हैं कि यहाँ पर जो प्रेशर है वो 998 मिलीबार है, मिलीबार यूनिट होता है जिससे प्रेशर को या दाब को मापा जाता है। यहाँ पर 1000 है, यहाँ पर 1002 है, यहाँ पर 1004 है। तो मतलब कि अंदर से बाहर की तरफ जो है ये जो Isobars जो इस वैल्यू को दिखा रही हैं, वहां पर प्रेशर बाहर की तरफ बढ़ता जा रहा है, तो हाई प्रेशर जो है वो बाहर डेवलप हो रहा है और लो प्रेशर आपका जो है वो सेंटर में डेवलप हो रहा है, जैसे मैंने पिछली इमेज में दिखाया था, जहां पर बीच में पानी घूम करके इकट्ठा हुआ था, क्योंकि वो tropical cyclone की जो इमेज थी उस वो ज्यादातर पानी में आते हैं, तो जब आते हैं तो हवाओं के कारण से पानी बीच में एक जगह इकट्ठा होकर के फिर ऊपर की तरफ जब हवाएं भागती हैं तो ऊपर उठ करके भागने की कोशिश करता है।
इसमें जो है वो आप देख सकते हैं, अब आपको एकदम क्लियर हो गया कि चक्रवात निम्न वायुदाब के केंद्र हैं जिनके चारों ओर बढ़ते हुए वायुदाब की समदाब रेखाएं होती हैं। These are centers of low pressure and these are encircled by closed isobars having high pressure. अब, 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 अब आप देख सकते हैं कि इसनी जो लो प्रेशर है उसकी तरफ हवाएं जो हाई प्रेशर सेंटर्स हैं, हाई प्रेशर की तरफ से हवा जो होती है वो अट्रैक्ट होती है किसकी तरफ, लो प्रेशर की तरफ। हवा हमेशा जो होंगी, पवनें जो होंगी, जो विंड होगी वो हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ चलेगी, एकदम आपको ये क्लियर होना चाहिए। तो इसके कारण से ये जो है वो हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ विंड्स चलती हैं और उसके बाद जो है वो सेंट्रल लो प्रेशर की तरफ विंड आ करके फिर विंड जो है वो ऊपर ऊपर मतलब घूम करके विंड जो होती है, हवा होती है, वो ऊपर उठने का प्रयास करती है। तो पवन जो है वो जब केंद्र की तरफ आती है, विंड जो आती है, तो वृत्ताकार मार्ग एक जो है वो सर्कुलर पाथ उसका हो जाता है और केंद्र में पहुंच करके लगातार गति करते हुए ऊपर उठती है। अब ये जो मतलब हवाएं घूमती हैं, आप यहाँ देख सकते हैं, उसका जो मेन रीजन है, मैंने पहले ही जिक्र किया था, हवाओं के घूमने का मेन रीजन होता है कोरियोलिस फोर्स। तो cyclones के बनने का भी जो रीजन होता है वो कहीं ना कहीं कोरियोलिस फोर्स होता है। तो चक्रवात कुल मिलाकर के यही होते हैं, these are centres of low pressure surrounded by closed isobars having increasing pressure outward and closed air circulation from outside towards the low pressure in such a way that air blows inward in, in inward anti-clockwise in the northern hemisphere and clockwise in the southern hemisphere. अभी एकदम आपको क्लियर हो गया कि हवा जो है वो जब अंदर आती है लो प्रेशर सेंटर की तरफ, तो ये दोनों जो हमारे हेमिस्फीयर हैं, जो हमारे दोनों गोलार्ध हैं, उत्तरी गोलार्ध ये पार्ट और दक्षिणी गोलार्ध, northern hemisphere and southern hemisphere, यहाँ पर इसका जो मूवमेंट होता है वो एक तरीके से नहीं होता है, मतलब अलग-अलग प्रकार से होता है। जैसे जब जो ये विंड जो cyclones बनते हैं तो उनकी डायरेक्शन जो होती है, विंड का जो मूवमेंट होता है वो उत्तरी गोलार्ध में, नदर्न हेमिस्फीयर में, जैसे कि आप इसमें देख सकते हैं एनएच मतलब नदर्न हेमिस्फीयर, वो आपका होता है एंटी क्लॉकवाइज। इस पॉइंट को याद रखिएगा, direction of cyclones in northern hemisphere is anti clockwise, घड़ी की सुई की दिशा के विपरीत होता है। घड़ी कैसे चलती है, घड़ी आप देखेंगे इस डायरेक्शन में चलती है, लेकिन यहाँ पे हवाओं की डायरेक्शन क्या है, हवाओं की डायरेक्शन इस तरफ है। तो anti clockwise direction of cyclones is anti clockwise in the northern hemisphere और it is clockwise in the southern hemisphere. मतलब जब दक्षिणी गोलार्ध में चक्रवात आते हैं तो हवाएं जो होती हैं वो घड़ी की सुई की दिशा में चलती हैं। इस तरीके से Wind movement होता है, जो कि इंपॉर्टेंट है, ये आपको याद रखना है। आते चक्रवात जो है वो दोनों गोलार्धों में है, नदर्न हेमिस्फीयर में भी आते हैं, सदर्न हेमिस्फीयर में भी आते हैं, और जो है वो आते हैं और दोनों में प्रोसेस वही होता है, हाई प्रेशर बाहर की तरफ होता है और अंदर की तरफ लो प्रेशर होता है। विंड जो होता है हाई प्रेशर से लो प्रेशर सेंटर की तरफ मूव करती है। मूव करने के बाद क्या होती है, विंड हवा जो होती है जैसे मूव की और फिर उसके बाद ये घूमने लगी, घूमने के बाद फिर हवा खूब तेजी से विंड जो होती है वो ऊपर की तरफ उठती है। तो ये दोनों हेमिस्फीयर में होता है, लेकिन जो विंड के मूव करने का पैटर्न है वो दोनों हेमिस्फीयर में अलग-अलग है। नदर्न हेमिस्फीयर में एंटी क्लॉकवाइज होता है, घड़ी की सुई की दिशा के विपरीत, और सदर्न हेमिस्फीयर में क्लॉकवाइज होता है। इस पॉइंट को याद रखिएगा। अब जो cyclones होते हैं जनरली वो हमारे ग्लोब में आते रहते हैं, और कभी-कभी cyclones जो होते हैं वो लैंड पे बनते हैं, कभी-कभी पानी में बनते हैं। तो ज्यादातर जो ट्रॉपिकल साइक्लोन्स होते हैं, हालांकि इसको मैं अभी बाद में भी डिस्कस करूंगा, वो पानी के अंदर बनते हैं, मतलब जो ओशनिक सरफेसेस होती हैं, समुद्री सतह, वहां पर बनते हैं। टेम्परेट साइक्लोन्स कहीं पे भी बन सकते हैं, लैंड में भी बन सकते हैं, या फिर जो है वो, वो ओशंस में भी बन सकते हैं। तो उसके बनने का क्योंकि जो कारण होता है, वो रीजन जो होता है वो अलग-अलग होता है। तो ये चीज जो है वो आपको ध्यान में रखनी है। अब अगर मैं बात करूं कि साइक्लोन्स की, तो अभी यहाँ आपको समझ में आ गया होगा चलने का कारण है कोरियोलिस फोर्स। अब इन साइक्लोन्स को दो पार्ट में डिवाइड किया जाता है, जो प्रोसेसेस हैं उसके बेसिस पे cyclones are divided into two parts. तो अब आइए देखते हैं कि वो कौन-कौन से दो पार्ट हैं और कहां-कहां पे आते हैं। हालांकि Temperate cyclone और tropical cyclone जो इसके दो पार्ट हैं, इसको हम आ, किसी जो अगला वीडियो होगा उसमें और डिटेल में डिस्कस करेंगे। पर अभी आप देख लीजिए कि ये जो साइक्लोन्स हैं ये दो पार्ट में डिवाइड किए गए हैं। एक होते हैं टेम्परेट टाइप ऑफ साइक्लोन्स और एक होते हैं ट्रॉपिकल टाइप ऑफ साइक्लोन्स। तो ट्रॉपिकल और टेम्परेट दो तरीके के चक्रवात होते हैं। टेम्परेट साइक्लोन्स जो होते हैं वो ज्यादातर जो टेम्परेट रीजन है वहां पर आते हैं। ये टेम्परेट को हिंदी में बोलते हैं शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात। तो चक्रवात दो भागों में विभाजित किया गया है, एक शीतोष्ण कटिबंधीय Temperate cyclone, एक उष्ण कटिबंधीय चक्रवात या इसको tropical cyclone बोलते हैं। तो ट्रॉपिकल एरिया जो होता है, मतलब जनरली आप इसको समझिए 23 से लेकर के 5 डिग्री दोनों हेमिस्फीयर में, 5 डिग्री नॉर्थ और 5 डिग्री साउथ जैसे है, तो 23 या आप कह सकते हैं 30 से लेकर के और 5 डिग्री लैटिट्यूड के बीच में, अक्षांश के बीच में जो cyclone आते हैं उनको tropical cyclone बोला जाता है। आपको ये आपको से आराम से पूछे कि tropical cyclone कितने अक्षांश से कितने अक्षांश के बीच में आता है, कितने डिग्री लैटिट्यूड्स के बीच में आता है। तो फाइव से लेकर के थर्टी के बीच में आपका ये cyclone आता है, जिसको हम बोलते हैं tropical cyclone, दोनों हेमिस्फीयर में, दोनों गोलार्धों में। तो tropical cyclone ये हो गया। Temperate cyclone कहाँ आता है? Temperate cyclone आता है आपका थर्टी फाइव, कुछ बुक्स में आपको ये फोर्टी भी मिल जाएगा। थर्टी फाइव से लेकर के सिक्सटी फाइव के बीच में यहाँ पर जो आते हैं दोनों दोनों हेमिस्फीयर में साइक्लोन्स, उनको टेम्परेट साइक्लोन्स या शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात कहा जाता है। जब मैं आपको Fronts बता रहा था तो मैंने कहा था कि शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात कैसे बनते हैं। इधर से आने वाली ठंडी हवाएं जब इन क्षेत्रों से आने वाली गर्म हवाओं से कन्वर्ज होती हैं, मतलब मिलती हैं, तो मिलने के बाद क्या होता है कि हवा जो होती है वो <coughs> घूम जाती है। ये हवाएं जो होती हैं ये घुमा देती हैं और ऐसे हवा घूम करके फिर ऊपर की तरफ यहाँ से उठती है। तो इस तरीके से जो है वो जो चक्रवात आते हैं उनको बोला जाता, उनको Temperate cyclone या उष्णकटिबंधीय चक्रवात बोला जाता है। इसको मैं अभी जो है वो आपको एक इमेज के थ्रू और अच्छे से दिखाऊंगा, समझाऊंगा, पर अभी आप इतना समझ लीजिए कि ये दोनों हेमिस्फीयर में आते हैं। टेम्परेट साइक्लोन्स 35 से 65 के बीच में नदर्न में भी और 35 से 65 के बीच में सदर्न में भी आते हैं। इसके बीच में जो होते हैं यहाँ पर आप देखेंगे 30 से 35 या 30 से कई बार 40 कुछ कुछ बुक्स में लिखा रहता है, जो ये आपके लैटिट्यूड हैं, इसमें आते हैं एंटी साइक्लोन्स। अब एंटी साइक्लोन्स क्या होते हैं? साइक्लोन्स के जस्ट अपोजिट की जो कंडीशन होती है वो होती है एंटी साइक्लोन्स की, ठीक है ना, जिनको बोलते हैं प्रतिचक्रवात। तो कभी भी आपसे कोई स्टेटमेंट जैसे आए कि प्रतिचक्रवातीय दशाएं कहाँ पे मिलती हैं मध्य अक्षांशों में, तो आपकी ये जो प्रतिचक्रवातीय दशाएं हैं ये 30 से 35 के बीच में बहुत अच्छे तरीके से डेवलप होती हैं। होता क्या है कि आप देखेंगे कि यहाँ से जो होती हैं आपकी ये पछुआ पवने वेस्टर्लीज आती हैं, यहाँ से आपकी आती हैं पोलर ईस्टर्लीज, इधर इधर साइड से आती हैं। तो आप देखेंगे ये जो यहाँ से पछुआ पवने इधर जा रही हैं और यहाँ पर आपकी जहां से पछुआ पवने निकलती वहीं से ही निकलती हैं आपकी ट्रेड विंड्स, नीचे की तरफ आती हैं व्यापारिक पवने उत्तरी गोलार्ध में। तो यहाँ क्या हो रहा है, यहाँ विंड का मूवमेंट बाहर की तरफ हो रहा है। आप देखिए ऐसे हो रहा है, ये विंड कहाँ जा रही है, हवाएं जो है वो यहाँ से बाहर की तरफ जा रही हैं। तो जब हवाएं क्या होता है किसी सेंटर से, जो हाई प्रेशर सेंटर होता है, सेंटर में हमेशा हाई प्रेशर होगा, हाई प्रेशर सेंटर से बाहर की तरफ जाएंगी तो इस कंडीशन को anti-cyclone बोला जाता है। हवाएं डिस्पर्स होती हैं anti-cyclone में। anti-cyclone हमेशा स्थायित्व लाते हैं, स्टेबिलिटी लाते हैं, और यही एक कारण है कि यहाँ पर स्थायित्व हवाओं का इतना है कि ज्यादातर आप देखेंगे जो डेजर्ट मिलते हैं ना वो 20 से 40 के बीच में, वर्ल्ड के जो मोस्ट ऑफ द डेजर्ट्स हैं वो 20 से 40 के बीच में बने हुए हैं। मरुस्थल जो है 20 से 40 के बीच में बहुत सारे मरुस्थल आपको मिलेंगे। रीजन क्या है, वहां पर एंटी साइक्लोनिक कंडीशंस है। और भी कारण है, लेकिन ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण कारण है एंटी साइक्लोनिक कंडीशंस का, वहां प्रतिचक्रवातीय दशाओं का बनना। तो चक्रवातों के जस्ट जो अपोजिट जो है वो प्रोसेस होता है उसको प्रतिचक्रवात या एंटी साइक्लोनिक प्रोसेस बोलते हैं। इसमें Wind movement क्या होगा, Wind movement होता है बाहर की तरफ। इसको मैं आपको anti-cyclone पे नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा जिसमें मैं आपको समझाऊंगा कि एंटी साइक्लोन्स और डिटेल में होते क्या हैं। तो 30 से 35 के बीच में जो यहाँ पर कंडीशंस होती हैं इन एरियाज में, इनको बोलते हैं एंटी साइक्लोनिक कंडीशंस या प्रतिचक्रवातीय दशाएं। ये प्रतिचक्रवातीय दशाएं यहाँ पर मिलती हैं। उसके बाद ये प्रतिचक्रवातीय दशाएं जो 90 डिग्री का एरिया होता है, मतलब जो पोलर रीजन होते हैं, पोलर रीजन में भी प्रतिचक्रवातीय दशाएं पाई जाती हैं, एंटी साइक्लोनिक कंडीशंस, क्योंकि विंड का यहाँ पे भी जो मूवमेंट होता है वो बाहर की तरफ होता है, Wind movement. तो जब इस तरीके से Wind movement क्या होता है, किसी हाई प्रेशर सेंटर से, जब हाई प्रेशर सेंटर बीच में डेवलप हो जाए, पोलर रीजन पे क्या होते हैं, हाई प्रेशर होते हैं, मतलब उच्च दाब की दशाएं होती हैं, और जब यहाँ से विंड बाहर की तरफ मूव करे तो इस तरीके से ये जब मूव करती है तो ये यहाँ पर एंटी साइक्लोनिक कंडीशंस जो है वो बनाती है। तो साइक्लोन्स जो होते हैं दो तरीके के होते हैं, वो आपको एकदम समझ में आना चाहिए कौन से, tropical cyclone और Temperate cyclone, जिसको हम अगले वीडियो में देखेंगे। और एंटी साइक्लोन्स साइक्लोन्स के जस्ट अपोजिट होते हैं, प्रतिचक्रवात चक्रवातों के पूरा विपरीत होते हैं। चक्रवातों में हवाएं जो होती हैं वो केंद्र की तरफ आती हैं, आकर के उठती हैं, और जो प्रतिचक्रवात होते हैं उसमें हवाएं क्या होती हैं, केंद्र से, किसी केंद्र से बाहर की तरफ जाती हैं। तो जो साइक्लोन्स होते हैं वो हमेशा इनस्टेबिलिटी लाते हैं, अस्थायित्व लाते हैं, और जो एंटी साइक्लोन्स होते हैं वो हमेशा स्थायित्व लाते हैं। साइक्लोन्स आते हैं जनरली तो क्या होता है, बारिश होती है, हवाएं तेज तेज से चलती हैं केंद्र की तरफ, मतलब कहीं पर भी जो है वो, लेकिन जब एंटी साइक्लोन्स आते हैं तो हवाएं बाहर की तरफ जाती हैं, बारिश वगैरह होने की संभावना बहुत ही कम होती है। तो ये सारी इंपॉर्टेंट चीजें थी। अब यहाँ पर कभी-कभी आपसे क्वेश्चन ये होता है कि जो ये 5 से 5 डिग्री के बीच का क्षेत्र है, ये जो इक्वेटोरियल रीजन है, ये विषुवत रेखीय क्षेत्र जो है, यहाँ पर साइक्लोन्स जो होते हैं वो क्या कारण है कि यहाँ पर चक्रवात नहीं बनते हैं।
इसका एकदम सीधा सा कारण है कि विषुवतीय विषुवत रेखीय क्षेत्रों में चक्रवात नहीं बनते हैं, क्योंकि वहां पर कोरियोलिस बल जो होता है वो क्या होता है, जीरो, बहुत सबसे कम होता है। तो जहां पर कोरियोलिस बल सबसे कम होगा वहां पर विंड में सर्कुलेटरी मोशन नहीं होगा, हवाएं घूम करके नहीं बहेंगी, और जब हवा घूम करके बहेगी नहीं तो सिंपल सी बात है चक्रवातीय दशाएं उत्पन्न नहीं होंगी। So because of least Coriolis force या zero Coriolis force in the equatorial region, generally cyclones never develop in the equatorial regions. कभी-कभी डेवलप थोड़े बहुत हो सकते हैं, लेकिन जनरली जो है वो उनका विकास नहीं होता है। तो आज के लिए फिलहाल इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करते हैं anti cyclones and types of cyclone, जिसमें ट्रॉपिकल और टेम्परेट दोनों cyclones को अलग-अलग डिस्कस करेंगे। एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं। और हाँ, मेरे चैनल को शेयर और सब्सक्राइब करना मत, मेरे वीडियोस को और मेरे चैनल को शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you very much for being with Aviral Dhara and Ambesh Pandey.